Statistics के अंदर सबसे पहली चीज़ होती है प्रॉब्लम। प्रॉब्लम का मतलब ये नहीं है कि तकलीफ कि उई आई ये ये वाली प्रॉब्लम की मैं बात नहीं कर रहा। प्रॉब्लम का मतलब ये है कि आपके दिमाग में क्वेश्चन क्या है। वो साइंटिफिक क्वेश्चन हो सकता है, वो फ़नी क्वेश्चन कोई आपके फ़न स्टडी के लिए हो सकता है, वो आपका इंडस्ट्रियल क्वेश्चन हो सकता है, वो आपका सोशियोलॉजी का क्वेश्चन हो सकता है, वो आपका फॉर एग्जांपल मर्दमशुमारी का क्वेश्चन हो सकता है, what we are going to study इंशाल्लाह एज वेल। सो कोई भी क्वेश्चन हो सकता है, उस क्वेश्चन को ही हम प्रॉब्लम कहते हैं, ठीक है। और उसको हम फिर एनालाइज करते हैं using some kind of thinking process. अब एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं बनाता हूँ और फिर देखते हैं कि ये हमें किस तरीके से हेल्प करता है टू स्टडी द statistics. सबसे पहला मेरे पास जो क्वेश्चन है जिसे मैं प्रॉब्लम कहता हूँ, क्वेश्चन स्लैश प्रॉब्लम, हम किस लिए ये statistics को इन्वॉल्व करते हैं ये मैं आपको बताने लगा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं, क्वेश्चन मेरे पास ये है कि मुझे पता करना है पाकिस्तान के अंदर कितनी फीमेल आईटी के अंदर हैं, आईटी सेक्टर के अंदर, और कितने मेरे पास मेल्स, मेरे पास नहीं, फॉर एग्जांपल ये पाकिस्तान के अंदर मेल आईटी सेक्टर के अंदर है, ठीक है। और इस चीज़ को हम क्वेश्चन भी कह सकते हैं और अक्सर औकात ये प्रॉब्लम भी होती है, ठीक है। प्रॉब्लम क्या होती है कि हमें पता ही नहीं है। प्रॉब्लम हमारे पास ये है कि हमने फॉर एग्जांपल एक, एक हमारे पास एक जॉब आई है, ठीक है। सो हमारे पास क्यों पॉसिबिलिटी होनी चाहिए कि मेरे पास से फॉर एग्जांपल दस जॉब्स हैं, मैंने पांच फीमेल्स को देनी है और पांच मेल्स को, ये किस बेस पे डिसाइड करना है, वो हमारी होती है प्रॉब्लम। अब मुझे अगर पता ही नहीं है पाकिस्तान में आईटी इंडस्ट्री के अंदर फीमेल कितनी है और मेल्स कितने हैं, तो इसका बेस्ट वे क्या होगा, मैं एक सर्वे करूंगा, ठीक है, और मैं हर सिटी का सर्वे कर सकता हूँ, हर कॉलोनी का कर सकता हूँ, सिटी का, सिटी के आगे फिर जो उनके छोटे छोटे कॉलोनीज हैं उनका, फिर उसके भी आगे आपके रेफरल से। सो मैं क्या करूँगा, डिफरेंट किस्म का सर्वे कंडक्ट करूँगा, पूछूंगा कि फीमेल्स, आप, आप फीमेल हैं तो ये बता दें आप आईटी के अंदर हैं या नहीं है। या दूसरा तरीका ये हो सकता है सर्वेज के अलावा जो हम कंसेंसस करते हैं, कंसेंसस, ठीक है, जिसे मर्दमशुमारी भी बोल देते हैं। मर्दमशुमारी के अंदर आपके पास काफ़ी रिजल्ट्स आते हैं जो आप यूटिलाइज कर सकते हैं। सो हम कर क्या रहे हैं, हम बेसिकली मेल या फीमेल का डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं डेटा इकट्ठा करते वक्त फीमेल लिख देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ मेल, ठीक हो गया। अब अगर कहीं पे मेरे पास, मैं काउंटिंग कर रहा हूँ कि ये मेरे पास एक दो तीन, बल्कि ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं, Zero one two three four so one so fourth. जब कोई मेरे पास फीमेल होगी और वो आईटी के अंदर होगी, ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक लिख दूंगा। अगर मेरे पास मेल होगा और वो आईटी के अंदर होगा, मैं यहाँ पे एक लिख दूंगा। सो, इस तरीके से मैं डेटा कलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है, या मैं येस भी लिख सकता हूँ, एक की बजाय येस भी लिख सकता हूँ। तो एट द एंड क्या होगा, मैं जब फीमेल को सारे को जमा कर लूँगा, यानी कि मैं इनका सम ले लूँगा, ये सम का निशान है, सम ले लूँगा इन सारी फीमेल्स का जितना भी मैंने डेटा कलेक्ट किया, तो मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि मैंने 500 लोगों का सर्वे किया, बीच में से 250 जो हैं वो मेल्स हैं जो आईटी के अंदर हैं, ठीक है, और 100 हैं फीमेल्स जो आईटी के अंदर हैं। पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ जो मैंने सर्वे किया, मैं अपने डेटा की बेस पे बता रहा हूँ, ठीक है। और ये हो गया 350 और 150 वो लोग हैं जिन्होंने आईटी नहीं पढ़ी, यानी कि नॉन आईटी पीपल। सो इसका मतलब ये है कि मेरे पास ये एक डेटा आ गया जो मुझे बता रहा है कि मैं अब कैलकुलेट कर सकता हूँ कि मेल्स कितने हैं, फीमेल्स कितनी हैं जो आईटी के अंदर है, और हमारे पास टोटल डेटा कितना है। And this kind of issues you can actually resolve using statistical method. अब क्यों? क्योंकि हो सकता है कि जब मैंने सैंपल 500 बंदों का लेना स्टार्ट किया, ये जो 500 लोगों का मैंने सैंपल लिया, मेरे पास सैम्पलिंग टेक्निक ही अच्छी ना हो, टेक्निक अच्छी नहीं थी, मैं एवं जो मेरे इर्द गिर्द मेरी कॉलोनी के अंदर लोग हैं, मैं सभी 500 का उनका सैंपल ले लिया और मैं कह रहा हूं कि जी पूरे पाकिस्तान में यही कुछ चल रहा है, ये तरीका गलत होगा। इसी तरीके से अगर मैं 500 लोगों को ईमेल कर दूं और उसमें से सिर्फ 300 ने रिप्लाई किया है, उसका डेटा इंक्लूड कर दूं, ये भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि मुझे पता ही नहीं है कि वो लोग ओरिजिनल हैं या नहीं, ठीक है। फिर ये भी हो सकता है कि मैं फैसलाबाद से हूँ, तो मैं फैसलाबाद में मेरे जो आसपास लोग हैं उनमें से 500 लोगों का सैंपल लेके मैं कह दूं पूरे पाकिस्तान में यही कुछ चल रहा है, ठीक है। तो ये बिल्कुल गलत टेक्निक है। इसका मतलब ये है कि डेटा कलेक्शन से भी पहले आपको स्टैट हेल्प करती है हाउ टू कलेक्ट डेटा में, हाउ टू कलेक्ट डेटा। वरना मैं इसी जो मेरा डेटा है ना, अगर मैं इसको सही मान के चलूँगा तो मैं कह सकता हूँ कि यार ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है ना, इसकी बेस पे फॉर एग्जांपल 50% जो पॉपुलेशन है वो आईटी में है मेल्स की, तो ये बिल्कुल गलत होगा, ठीक है। सो इसका मतलब ये है कि मुझे स्टार्ट से ही statistics को सीखना ज़रूरी है, और जैसे ही मैं स्टैट को सीखूंगा then I can move further, और मैं अच्छे तरीके से अपने डेटा से रिजल्ट जनरेट कर पाऊंगा। क्योंकि 5 पिलर्स हैं जो मैंने पहले आपको बताए स्टैट के, ठीक है, जिसमें डेटा कलेक्शन है, यहाँ पे अगर देखें मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। पांच पिलर्स हैं हमारे पास। पहला डेटा कलेक्शन का है, दूसरा एनालिसिस का, जब हमने एनालिसिस करना है डेटा को, तीसरा इंटरप्रिटेशन का, चौथा प्रेजेंटेशन का, पांचवा ऑर्गेनाइजेशन का, यानी कि आप डेटा को ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं और डेटा की बेस पे कुछ रिजल्ट्स भी लगा सकते हैं, यानी कि आप डेटा की बेस पे कोई रिजल्ट्स को पॉलिसीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, मतलब ये कि अगर वुमेन आईटी के अंदर नहीं है तो हमें औरतों को सब्सिडाइज करना चाहिए, स्कॉलरशिप्स देने चाहिए ताकि वो आईटी के अंदर आएँ। So these are kind of things जो सभी को समझना ज़रूरी है before jumping into data analysis या बिफोर जंपिंग इनटू समथिंग जिसके बारे में हमें नॉलेज ही ना हो। ख़ास तौर पे जब हम data science की बात करते हैं, ai की बात करते हैं, उस वक्त हमें statistics सीखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारा ज़्यादातर काम जो है वो डेटा पे ही होगा। अब डेटा कई किस्म का होता है, डेटा की कई टाइप्स हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कलेक्शन से लेके हमने आगे मूव करना है कि डेटा को कलेक्ट कैसे करना है। उससे भी पहले हमारे पास जो टॉपिक आता है that is called data measure कैसे करना है, किस तरीके से काउंट करना है।